Hello and good morning everyone. आज के इस लेक्चर में हम सॉलिड स्टेट फिजिक्स की एक और प्रॉब्लम को डिस्कस करने वाले हैं जो कि एक स्टूडेंट्स के द्वारा पूछी गई है। और प्रॉब्लम है अपने पास A.C Josephson Effect, और ये जो टॉपिक है वो एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहने वाला है। ये काफ़ी टाइम एग्जाम में 16 मार्क्स के अंदर पूछ लिया जाता है Dc Josephson Effect के साथ, ठीक है। अब Dc Josephson Effect और Josephson's Effect के ऊपर हमने लेक्चर ऑलरेडी अपलोड कर रखा है, उसका लिंक आपको या तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा या फिर आप चैनल की प्लेलिस्ट में जाके सॉलिड स्टेट की प्लेलिस्ट में जाना है, वहां पे आपको सॉलिड स्टेट फिजिक्स के जितने भी लेक्चर हैं वो सब मिल जाएंगे और वो सब के सब lecture exam point of view से बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो स्टार्ट करते हैं। तो जो A.C Josephson Effect है वो सिमिलर है बिल्कुल Dc Josephson Effect के, कैलकुलेशन भी, कैलकुलेशन के जो स्टेप हैं वो भी बहुत ज़्यादा सिमिलर है। तो आपने अगर एसी जो Dc Josephson Effect की वीडियो नहीं देखी है तो उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, आप वहां पे जाके देख सकते हैं, ठीक है। अगर आपने देख रखा है तो ये आपको बहुत अच्छे से समझ आ जाएगा। तो सबसे पहले हमने यहाँ पे क्या लिया है, हमने यहाँ पे दो सुपर कंडक्टर की जो स्लैब है या फिर दो सुपर कंडक्टर के पीस लिए हैं और उनके बीच में हमने एक इंसुलेटिंग लेयर सैंडविच कर दी। मतलब अपने पास जैसे वो जो सैंडविच होता है, सबसे पहले अपने पास ब्रेड होता है, ब्रेड के ऊपर हम सॉस लगाते हैं, उसके ऊपर फिर क्या होता है, ब्रेड होता है। बिल्कुल वैसा ही यहाँ पे है। सबसे पहले क्या है, एक सुपर कंडक्टिंग स्लैब है, उसके ऊपर हमने एक इंसुलेटिंग लेयर लगा दी, उसके ऊपर हमने एक और सुपर कंडक्टिंग स्लैब यहाँ पे रख दी, ठीक है। अब हम यहाँ बाहर से ये जो सुपर कंडक्टिंग स्लैब है इनके बीच में कुछ ना कुछ पोटेंशियल डिफरेंस अप्लाई करवा देते हैं। यहाँ से हमने एक बैटरी से इसको कनेक्ट कर दिया है, ठीक है, पॉजिटिव और ये नेगेटिव। और जो स्लैब वन है, स्लैब वन के अंदर हमने पर यूनिट इलेक्ट्रॉन कितने मान लिए, जो इलेक्ट्रॉन पेयर है वो कितने मान लिए, एन वन मान लिए। इसके अंदर जो इलेक्ट्रॉन है, स्लैब टू के अंदर जो इलेक्ट्रॉन है वो हमने एन टू मान लिए। जब इलेक्ट्रॉन इस स्लैब वन के अंदर होगा तो उसका जो वेव फंक्शन है या जो प्रोबेबिलिटी एम्पलीट्यूड है वो कितना मान लिया स्लैब वन के अंदर, वो मान लिया हमने साई वन। और जब इलेक्ट्रॉन सेकेंड स्लैब के अंदर होगा तो उसका जो वेव फंक्शन है वो हमने यहाँ पे मान लिया साई टू। अब जब हम यहाँ से बाहर से पोटेंशियल डिफरेंस अप्लाई करेंगे तो यहाँ पे जो इलेक्ट्रॉन पेयर है इस सुपर कंडक्टिंग स्लैब के अंदर ये इलेक्ट्रॉन पेयर है, वो इलेक्ट्रॉन पेयर कुछ ना कुछ पोटेंशियल डिफरेंस एक्सपीरियंस करेगा और उस पोटेंशियल डिफरेंस से हम यहाँ पे वर्क निकाल लेंगे। तो पोटेंशियल डिफरेंस क्या होता है, पोटेंशियल डिफरेंस होता है अपने पास, पोटेंशियल डिफरेंस होता है वर्क डन बाय चार्ज, ठीक है। तो हम अगर यहाँ से वर्क निकालना चाहें तो ये आ जाएगा, पोटेंशियल डिफरेंस को हमने यहाँ से वी से डिनोट कर दिया तो ये आ जाएगा W equal to we और चार्ज को उस तरफ लेके जाएंगे, चार्ज को हमने लिख दिया क्यू, ठीक है। अब अपने पास यहाँ पे क्या है, इलेक्ट्रॉन पेयर है, मतलब इलेक्ट्रॉन पेयर को जिसको हम कूपर पेयर भी बोलते हैं। तो यहाँ पे एक इलेक्ट्रॉन ये है, दूसरा इलेक्ट्रॉन ये है, तो इन दोनों इले-, इस इलेक्ट्रॉन पेयर के ऊपर कितना चार्ज हो जाएगा, इलेक्ट्रॉन पेयर पे चार्ज हो जाएगा टू ई, ठीक है। तो चार्ज की वैल्यू कितना है अपने पास, माइनस टू ई हो जाएगी।
तो ये क्यू की वैल्यू हम यहाँ पे रख सकते हैं, तो ये टू ई और इंटू में वी, ठीक है। और ई यहाँ पे क्या है, इलेक्ट्रॉनिक चार्ज को रिप्रेजेंट करता है, चार्ज इंटू ये क्या है, पोटेंशियल डिफरेंस, ये क्या आ जाएगा अपने पास, वर्क डन आ जाएगा, और ये माइनस का साइन, ठीक है। तो ये हमने वर्क डन निकाल लिया यहाँ पे माइनस टू ई वी, ये वर्क डन होगा। और जो इलेक्ट्रॉन है वो कितना पोटेंशियल डिफरेंस एक्सपीरियंस करेगा, ये वाला पोटेंशियल डिफरेंस एक्सपीरियंस करेगा। उसके बाद नेक्स्ट पॉइंट, नेक्स्ट पॉइंट में हम यहाँ पे क्या लेके चलेंगे, इक्वेशन ऑफ, हाँ, जब इलेक्ट्रॉन, इलेक्ट्रॉन पेयर जब इसको इंसुलेटिंग लेयर को टनल करके जब जैसे ही पोटेंशियल डिफरेंस अप्लाई करेंगे तो क्या होगा, जो इलेक्ट्रॉन पेयर है वो इस इंसुलेटिंग लेयर को टनल करके कहाँ पे जाएगा, दूसरी स्लैब के अंदर जाएगा, ठीक है। जब वो फर्स्ट स्लैब में था इलेक्ट्रॉन पेयर तो उसका जो वेव फंक्शन था या जो प्रोबेबिलिटी एम्पलीट्यूड था वो कितना था, साई वन था। जैसे ही सेकंड में जाएगा तो उसका जो प्रोबेबिलिटी एम्पलीट्यूड है वो कितना हो जाएगा, साई टू हो जाएगा। और इसके लिए हम यहाँ पे अब श्रोडिंगर वेव इक्वेशन लेके चलेंगे। तो श्रोडिंगर वेव इक्वेशन क्या हो जाएगी, यहाँ पे आयोटा एच कट, पहले हम किसके लिए लिख रहे हैं, जो फर्स्ट वेव फंक्शन है उसके लिए लिख रहे हैं साई वन के लिए, तो ये आ जाएगा iota h cut curly psi one by curly t equal to h cut t psi two minus E V psi, ठीक है। तो ये वाली जो, हाँ, क्या है अपने पास श्रोडिंगर वेव इक्वेशन है, जैसे हम वो लिखते हैं ना H psi equal to E psi, ये कुछ इसी टाइप की फॉर्म में हमने यहाँ पे लिख रखा है, बस ये time independent sorry time dependent Schrodinger wave equation हमने यहाँ पे ले रखी है, ठीक है। अब यहाँ पे ये जो टी है, टी क्या है, यहाँ पे जो इलेक्ट्रॉन इलेक्ट्रॉन के बीच में जो कपलिंग एनर्जी है वो उसको हम बोलेंगे यहाँ पे टी, या फिर इलेक्ट्रॉन पेयर कपलिंग भी बोल सकते हैं हम यहाँ पे टी को, या फिर जो transfer interaction across the insulator, जब इलेक्ट्रॉन उस इंसुलेटर या इंसु, उस इंसुलेटिंग लेयर में से ट्रांसफर होता है उसकी इंटरेक्शन एनर्जी भी हम बोल सकते हैं। तो ये अपने पास पता लग गया टी क्या है, यहाँ पे ईवी जो हमने बाहर से पोटेंशियल डिफरेंस अप्लाई कर रखा है वो यहाँ पे क्या है, ईवी है। तो ये कहीं ना कहीं क्या है अपने पास, हाँ, हमने एनर्जी में से एनर्जी माइनस कर रखी है यहाँ पे, ठीक है। आ, पहले जो सेकंड स्लैब की जो एनर्जी है उसमें से यहाँ पे फर्स्ट स्लैब की एनर्जी माइनस कर रखी है और इनटू में अपने पास क्या है, जो प्रोबेबिलिटी एम्पलीट्यूड है वो। ये तो हमने लिखा फर्स्ट के लिए, अगर मैं यहाँ पे सेकंड के लिए लिखूँ, सेकंड वेव फंक्शन के लिए, तो वो आ जाएगा iota h cut curly psi two by curly t, ठीक है। जहाँ पे साई वन है वहाँ पे साई टू कर देंगे, जहाँ पे साई टू हो वहाँ पे साई वन कर देंगे, एच कट टी और ये psi one minus E V psi two, ठीक है। अब इसको हमने इक्वेशन नंबर वन बोल दिया, इसको इक्वेशन नंबर टू बोल दिया। अब नेक्स्ट में हम क्या करने वाले हैं यहाँ पे, आ, ये जो अपने पास साई है, इस साई का हम एक सॉल्यूशन एज्यूम करेंगे, ठीक है। अपने पास हाँ, ये अपने पास साई है, साई वन, इसका हम यहाँ पे एक सॉल्यूशन एज्यूम करेंगे। सॉल्यूशन हमने यहाँ पे मान लिया अपने पास क्या है, ये है एन वन और इसकी पावर हाफ और इस एक्सपोनेंशियल iota theta one, ठीक है। और जो सेकंड है, सेकंड वेव फंक्शन हमने ये, हाँ, जो वेव फंक्शन है उसका सॉल्यूशन ये मान लिया, एन टू इसकी power half exponential iota theta two, ठीक है। अब करने क्या वाले हैं अपने पास, यहाँ पे साई की वैल्यू है, ठीक है, जो हमने सॉल्यूशन एज्यूम किया वहाँ से अपने पास साई की वैल्यू आ गई। अब ये जो साई की वैल्यू है इसका हम क्या करेंगे, टाइम के रिस्पेक्ट में डेरिवेटिव करेंगे, curly psi one by curly t, तो अपने पास किसकी वैल्यू आ जाएगी, ये वाली जो टर्म है इसकी वैल्यू आ जाएगी, ठीक है। अब साई टू का जब हम डिफरेंशिएशन करेंगे तो अपने पास किसकी वैल्यू आ जाएगी, ये वाली वैल्यू आ जाएगी। तो अब नेक्स्ट स्टेप में हम यही करने वाले हैं, ठीक है। इसका पहले तो इसको थोड़ा सा सिंप्लीफाई फॉर्म में लिख लेते हैं। सिंप्लीफाइड फॉर्म में लिखेंगे तो ये क्या जाएगा अपने पास, एन वन की पावर कितना है, हाफ है, तो इसको हम लिख देंगे एन वन रूट, ठीक है। और इस एक्सपोनेंशियल आयोटा थीटा को हमने लिख लिया ई की पावर में, ई की पावर आयोटा थीटा वन, ठीक है। और इसको भी थोड़ा सिंप्लीफाइड फॉर्म में लिख लेते हैं, ये आ जाएगा एन टू और ई की पावर आयोटा थीटा टू। अब इनका करेंगे टाइम के रिस्पेक्ट में डेरिवेटिव। डेरिवेटिव करने के बाद ये जो इक्वेशन नंबर वन है और इक्वेशन नंबर टू है इसके अंदर पुट कर देंगे, ठीक है। अब ये जो कैलकुलेशन है वो करेंगे हम अगले सेक्शन के अंदर। अब इसका जो थियोरेटिकल पोर्शन है जो आपको एग्जाम में लिख के आना है स्टार्टिंग में, उसके ऊपर थोड़ा सा हम बात कर लेते हैं, ठीक है। अब इस पूरे, हाँ, इस लेक्चर में होने क्या वाला है वो आपको यहाँ पे समझा दिया है कि हम यहाँ पे क्या क्या करने वाले हैं। तो फर्स्ट पॉइंट से स्टार्ट करते हैं। तो let us consider two superconducting slab one and two. हमने दो सुपर कंडक्टिंग स्लैब ली है अपने पास, स्लैब वन और ये है अपने पास स्लैब टू, ठीक है। इन दोनों स्लैब के बीच में हमने जो इंसुलेटिंग लेयर है उसको सैंडविच कर रखा है, तो ये अपने पास क्या है, यहाँ पे इंसुलेटिंग लेयर है। या फिर दूसरे वर्ड में सिंप्लीफाइड वर्ड में लिखना चाहूँ तो मैं ये लिख सकता हूँ, if an insulating layer place between two superconducting slab one and two, ठीक है, voltage V P apply across the Josephson junction. और बाहर से हमने क्या करते हैं, यहाँ पे वोल्टेज अप्लाई करती है किसमें, जोसेफसन जंक्शन। अब यहाँ पे एक सुपर कंडक्टर, इंसुलेटिंग लेयर और फिर से क्या है, सुपर कंडक्टर। तो यहाँ पे ये जो जंक्शन बनेगा उसको हम क्या बोलेंगे, जोसेफसन जंक्शन बोलेंगे। और इलेक्ट्रॉन फर्स्ट जो इलेक्ट्रॉन पेयर इस इंसुलेटिंग लेयर को टनल करके एक सुपर कंडक्टिंग स्लैब से दूसरी सुपर कंडक्टिंग स्लैब में जाएगा, उसको हम बोलते हैं जोसेफसन टनलिंग, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट पॉइंट, नेक्स्ट पॉइंट में दे रखा है an electron pair experience a potential difference. बिल्कुल बाहर से हम पोटेंशियल अप्लाई करें तो इलेक्ट्रॉन, इलेक्ट्रॉन को जो पेयर है वो कुछ ना कुछ पोटेंशियल डिफरेंस एक्सपीरियंस करेंगे। पोटेंशियल डिफरेंस क्या होता है अपने पास, वर्क डन अपॉन चार्ज, ठीक है। वर्क की वैल्यू अगर मैं यहाँ से निकालूँ तो चार्ज को उठा के उस तरफ ले आऊंगा तो डब्ल्यू इक्वल टू क्या वी, ठीक है। उसके बाद क्या की वैल्यू क्या जाएगी अपने पास, इलेक्ट्रॉन पेयर है तो एक इलेक्ट्रॉन पे चार्ज कितना होता है, ई होता है, दो इलेक्ट्रॉन पे कितना हो जाएगा, टू ई हो जाएगा। तो यहाँ पे जो चार्ज है वो कितना हो जाएगा, माइनस टू ई हो जाएगा इलेक्ट्रॉन पेयर के ऊपर। और जो इलेक्ट्रॉन पेयर है उस इलेक्ट्रॉन पेयर को हम क्या बोलते हैं, कूपर पेयर भी बोलते हैं, ठीक है। उसके बाद next point, pair on one side is a potential energy माइनस ई वी। जो फर्स्ट सुपर कंडक्टिंग स्लैब है उसमें जो पोटेंशियल एनर्जी है वो माइनस ई वी है, और जो सेकंड सुपर कंडक्टिंग स्लैब है उसमें जो पोटेंशियल एनर्जी है वो कितना ले ली हमने यहाँ पे, प्लस ई वी ले ली। एन वन और एन टू क्या है, सुपर कंडक्टिंग इलेक्ट्रॉन है या फिर इलेक्ट्रॉन पेयर है स्लैब वन और स्लैब टू के अंदर। उसके बाद हमने बता रखा जो साई वन और साई टू है ये वेव फंक्शन है स्लैब वन और स्लैब टू के अंदर। उसके बाद नेक्स्ट में हमने यहाँ पे बता रखा जो इक्वेशन ऑफ मोशन या फिर जो हमने time dependent Schrodinger wave equation ले थे इलेक्ट्रॉन के मोशन के लिए, वो हमने यहाँ पे लिख रखी है। जो जो फर्स्ट वेव फंक्शन है उसके लिए हमने यहाँ पे लिखी है iota h cut curly psi one by curly t equal to H T psi two minus E V psi one, ठीक है। टी यहाँ पे इंटरेक्शन एनर्जी है, ठीक। और उसके बाद जो सेकंड है, सेकंड साई टू के लिए हमने यहाँ पे लिख दिया आइटा एच कट। उसके बाद आ, ये हमने ऑलरेडी बता रखा। उसके बाद हमने इसके सॉल्यूशन एज्यूम किए थे। सॉल्यूशन क्या लिया हमने, जो साई वन है साई वन का सॉल्यूशन माना एन वन की power half exponential iota theta. अब इसको थोड़ा सिंप्लीफाइड फॉर्म में करके हमने यहाँ पे इसको लिख दिया, ठीक है। अब सिमिलर जो साई टू उसका भी सॉल्यूशन हमने एज्यूम किया और उसको सिंप्लीफाइड फॉर्म में करके यहाँ पे लिख दिया। अब नेक्स्ट जो टास्क है, नेक्स्ट टास्क ये है अपना, ये जो साई है, साई वन है, curly psi one by curly t, इसका टाइम के रिस्पेक्ट में डिफरेंस डेरिवेटिव करना है। तो क्या करेंगे, सबसे पहले यहाँ पे आ, जो इसको मैं यहाँ पे लिख लेता हूँ, एन की पावर कितना लिख ले यहाँ पे हम वन बाय टू लिख लेते हैं और ई की पावर आयटा थीटा वन, ठीक है, और you into we से इसका डिफरेंशिएशन कर देते हैं। तो ये क्या आ जाएगा, सबसे पहले ये वाली जो टर्म इसका करेंगे तो पावर सबसे पहले क्या आएगी, आगे आएगी, तो पावर आगे आएगी तो वन बाय टू और एन वन, और पावर में से एक हाफ होता है तो ये आ जाएगा माइनस वन बाय टू, ठीक है। उसके बाद ये जो ई की पावर आयटा थीटा है इसको, इसको हम एज it is रखते हैं, फर्स्ट फंक्शन का डेरिवेटिव और second function u into v, ठीक है। और तो ये आ जाएगा ई की पावर आयटा थीटा वन। अब ये जो एन है, इस एन का हमने टाइम के रिस्पेक्ट में तो किया नहीं, तो टाइम के रिस्पेक्ट में करेंगे तो ये क्या आ जाएगा, curly n one by curly t, ठीक है। ये इसका टाइम के रिस्पेक्ट में डेरिवेटिव कर दिया। उसके बाद जो ये है, ये जो फर्स्ट फंक्शन है इसको एज it is रखेंगे। अब इसका डेरिवेटिव करेंगे तो क्या आ जाएगा, ये आ जाएगा आ, ये जो एन वन है, इस एन वन की पावर जो वन बाय टू है वो हमने यहाँ पे एज it is रखी। उसके बाद इसका करेंगे तो ये आयटा थीटा क्या आ जाएगा, आगे आ जाएगा, तो ये आ जाएगा आयटा हमने आगे लिख लिया और ई की पावर आयटा थीटा वन, और जो थीटा है इस थीटा का किसके रिस्पेक्ट में करना है, टाइम के रिस्पेक्ट में करना है, तो ये आ जाएगा curly theta one by curly t, ठीक है। इस टाइप से हम इसका डिफरेंशिएशन करके लिख देंगे। सिमिलर साई टू का डिफरेंशिएशन भी हम कर देंगे, जहां पे एन वन है वहां पे एन टू आ जाएगा, जहां पे थीटा वन है वहां पे थीटा टू आ जाएगा, जहां पे साई वन है वहां पे क्या आ जाएगा, साई टू आ जाएगा, बिल्कुल सिमिलर होगा, ठीक है। ऐसे आप लिख सकते हैं। अब इसको थोड़ा सा सिंप्लीफाइड फॉर्म में करके हम थोड़ा सा लिख देते हैं। जैसे अपने पास यहाँ पे एन की power minus one by two हो तो इस एन को हम नीचे लिखेंगे तो ये जो पावर है वो प्लस की हो जाएगी। दूसरा curly n one by curly t है तो जो एन वन है इसका टी के रिस्पेक्ट में डिफरेंशिएशन हो रखा है, तो हम क्या लिख देंगे, इसको एन वन डॉट लिख देंगे। ये जो डॉट है वो टाइम डेरिवेटिव को रिप्रेजेंट करके बताएगा। सिमिलर ये अपने पास curly theta one by curly T है, यहाँ पे भी हम theta dot theta one dot लिख देंगे, ठीक है। तो ये जो डॉट है ये भी यहाँ पे टाइम डेरिवेटिव को रिप्रेजेंट करके बताएगा। तो ये हमने यहाँ पे डायरेक्ट लिख दिया, जो करली साई वन और करली टी है उसका डिफरेंशिएशन करके हमने ये, ये लिख दिया, और सिमिलर जो साई टू का है वो हमने यहाँ पे लिख दिया। अब अगर मैं इसको थोड़ा सिंप्लीफाइड फॉर्म में करके लिखना चाहूँ तो कैसे लिख सकता हूँ, curly psi one by curly T और इक्वल टू वन बाय टू, इस एन वन को नीचे लिख लेते हैं एन वन रूट, ठीक है, इसकी पावर हाफ थी, हाफ पावर से रूट लिया है हम, ई की पावर आयटा थीटा वन, और ये जो curly N one by curly T है इसको हमने लिखा एन वन डॉट प्लस ये क्या है रूट एन वन और ई की पावर आयटा थीटा वन और साथ में आयटा और curly theta by curly T, इसको क्या लिख सकते हैं, थीटा वन डॉट लिख सकते हैं। अब इसको हमने बोल दिया कुछ भी इक्वेशन नंबर ए, हम हाँ, इसको हमने बोल दिया इक्वेशन नंबर कैपिटल ए, ठीक है। अब ये जो इक्वेशन आई है अपने पास curly psi by curly T, इसको हम कहाँ पे पुट करेंगे, इसको हम पुट करेंगे इक्वेशन नंबर वन के अंदर यहाँ पे, ठीक है। तो आयटा एच कट यहाँ पे एज इट इज रहेगा, curly psi one by curly T की वैल्यू अपने पास है, ठीक है। और सेकंड में जो एच टी है ये एज इट इज रहेगा, साई टू की वैल्यू हमने यहाँ पे एज्यूम कर रखी है, इसका जो सोल्यूशन है वो ये रहा रूट एन टू ई की power iota theta two minus E भी एज इट इज रहेगा, साई वन की वैल्यू अपने पास है ये रही रूट एन वन ई की पावर आयटा थीटा वन, ठीक है। तो अगले सेशन के अंदर हम ये वैल्यू डायरेक्ट इसके अंदर पुट करेंगे और पुट करने के बाद उसको सोल्व करेंगे। तो सबसे पहले हमने यहाँ पे ये जो इक्वेशन नंबर वन है, इक्वेशन नंबर वन हमने यहाँ पे ली iota H cut similar curly psi by curly T की ये जो वैल्यू हमने यहाँ पे निकाली है कंप्लीट वैल्यू हमने कहाँ पे पुट करते, यहाँ पे पुट कर दी, तो ये कंप्लीट वैल्यू यहाँ पे आ गई। उसके बाद इक्वल टू एच टी यहाँ पे as it is psi two की वैल्यू हमने पुट कर दी रूट एन टू ई की power iota theta two minus का sign as it is, E भी यहाँ पे सेम और साई वन की वैल्यू हमने यहाँ पे ये पुट कर दी, ठीक है। अब नेक्स्ट में क्या करेंगे, ये वाली जो टर्म है, ये वाली जो टर्म है इसके अंदर ये ई की पावर आयटा थीटा वन और ई की पावर आयटा थीटा वन दोनों में कॉमन है तो बाहर निकाल लेते हैं। एच कट यहाँ पे एज इट इज इस टर्म में से ई की पावर आयटा थीटा वन को कॉमन निकाल लिया, जो बची हुई टर्म है वो यहाँ पे एज इट इज लिख दी और इक्वल टू के साइड की जो टर्म है उनको यहाँ पे एज इट इज हमने लिख दिया, ठीक है। अब इसको फर्दर सोल्व करने के लिए हमने क्या किया, इस पूरी इक्वेशन को आयटा एच कट ई की पावर आयटा थीटा वन से हमने इसको डिवाइड करवाया और मल्टीप्लाई करवाया किसे, रूट एन वन से, ठीक है। तो ये हम अभी कर लेते हैं। तो इसको हमने डिवाइड करवाया किसे, iota H cut, iota H cut E की पावर आयटा थीटा वन से हमने इसको डिवाइड करवाया और मल्टीप्लाई किससे करवाया है, रूट एन वन से। तो एन वन से मल्टीप्लाई करवाएंगे, रूट एन वन से मल्टीप्लाई करवाया, यहाँ पे ये रूट एन वन से मल्टीप्लाई करवा दिया, सिमिलर यहाँ पे भी रूट एन वन से मल्टीप्लाई करवाएंगे, यू रूट एन वन से मल्टीप्लाई करवाया इसको, इसको पहले डिवाइड करवाएंगे किसको, इक्वल टू की साइड वाली टर्म को डिवाइड करवाएंगे आयटा एच कट ई की पावर आयटा थीटा वन से। तो यहाँ पे डिवाइड में कर देता हूँ मैं iota H cut ई की पावर आयटा थीटा वन, और मल्टीप्लाई किसे करवाएंगे, एन वन से मल्टीप्लाई करवाएंगे, रूट एन वन से। तो यहाँ पे इंटू में आ, यहाँ पे लिख देता हूँ इंटू में रूट एन वन हमने यहाँ पे लिख दिया, ठीक है। सिमिलर ये वाली जो टर्म है इसको भी हम क्या करेंगे, आयटा एच कट ए की पावर आयटा थीटा से डिवाइड करवाएंगे। तो ये हमने डिवाइड करवा दिया आयटा एच कट ए की पावर आयटा थीटा वन, और मल्टीप्लाई करवाएंगे किससे, रूट एन वन से, ठीक है। तो ये आ जाएगा रूट एन वन से हमने इसको मल्टीप्लाई, हाँ, मल्टीप्लाई करवा दिया। तो अब जो टर्म कैंसिल हो रही है उसको कैंसिल कर देते हैं, ई की पावर आयटा थी, ई की पावर आयटा थीटा वन और आयटा एच कट से ये कंप्लीट टर्म यहाँ पे कैंसिल हो जाएगी, रूट एन वन से रूट एन वन कैंसिल हो जाएगा। अब एक रूट एन वन यहाँ पे है, एक रूट एन वन यहाँ पे है, तो क्या आ जाएगा, कंप्लीट एन आ जाएगा अपने पास। यहाँ पे कुछ कैंसिल हो रहा है एच कट से, यहाँ पे एच कट कैंसिल हो जाएगा, ठीक है। अब डिवाइड में आयटा है तो डिवाइड में आयटा को दूर करने के लिए हम क्या करते हैं, आ, इसको आयटा से मल्टीप्लाई करवा देते हैं और आयटा से डिवाइड करवा देते हैं। तो ऊपर क्या आ जाएगा अपने पास, यहाँ पे आयटा आ जाएगा, नीचे क्या हो जाएगा आयटा स्क्वायर, और आयटा स्क्वायर की वैल्यू कितना होती है माइनस वन, तो यहाँ पे कितना आ जाएगा, माइनस का साइन आ जाएगा अगले उसमें। तो अब नेक्स्ट में क्या है यहाँ पे, और ये अपने पास ई की पावर डिवाइड में क्या है आयटा एच कट ई की पावर आयटा थीटा वन, तो ई की पावर आयटा थीटा वन से ई की पावर आयटा थीटा वन कैंसिल, फिर से डिवाइड में क्या आ जाएगा यहाँ पे आयटा है, फिर से हम इसको आयटा से मल्टीप्लाई करवाएंगे, आयटा से डिवाइड करवाएंगे, नीचे क्या आ जाएगा आयटा स्क्वायर, आयटा स्क्वायर की वैल्यू कितना होती है माइनस वन, ठीक है। अब माइनस माइनस क्या हो जाएगा यहाँ पे प्लस हो जाएगा, तो ये वाली जो टर्म है वो हम पहले लिखेंगे क्योंकि प्लस की है, और ये वाला यहाँ पे क्या है रूट एन वन, और ये भी क्या है रूट एन वन, तो ये क्या हो जाएगा कंप्लीट एन वन हो जाएगा, ठीक है। तो अब यहाँ से क्या बचा, यहाँ से बचा अपने पास वन बाय टू, तो वन बाय टू हमने यहाँ पे लिख दिया, ठीक है। साथ में क्या बचा N one dot, N one dot यहाँ पे लिख दिया, और यहाँ पे root N into root N, तो क्या हो जाएगा एन आ जाएगा, यहाँ पे एन वन, ठीक है। आयटा बचा, आयटा को as it is, theta one dot बचा, थीटा वन डॉट यहाँ पे एज it is, ठीक है। अब इधर क्या बचा, इधर इलेक्ट्रॉन ईवी, ईवी को हमने यहाँ पे एज it is लिखा, आयटा मल्टीप्लाई और डिवाइड करवाएंगे तो आयटा की टर्म आएगी, साथ में N root N into root N क्या आ जाएगा एन आ जाएगा, डिवाइड में क्या है एच कट है, तो एच कट हमने यहाँ पे लिख दिया, और सिमिलर माइनस में ये वाली जो टर्म कैंसिल हुई वो कैंसिल कर दी। अब यहाँ पे ये जो अपने पास डिवाइड में क्या बचा ई की पावर आयटा थीटा वन, ठीक है, ऊपर क्या है ई की पावर आयटा थीटा टू, तो ये ई की पावर आयटा थीटा वन को उठा के मैं ऊपर लेके चला जाऊंगा तो इसकी जो पावर है वो क्या हो जाएगी माइनस हो जाएगी, ठीक है। ये कुछ ऐसे ही आ जाएगा ई की पावर आयटा थीटा टू, ठीक है, और इंटू में ई की पावर आयटा थीटा वन, और ये कंप्लीट किसमें है माइनस में है। अब ई की पावर आयटा क्या आ रहा है, इसमें से कॉमन आ रहा है, तो ये आ जाएगा ई की पावर आयटा हमने बाहर निकाल लिया, क्या आ जाएगा theta two minus theta one आ जाएगा, ठीक है। तो ये हमने यहाँ पे लिख दिया। अब नेक्स्ट उसमें हम यहाँ पे क्या करेंगे, ये अपने पास theta two minus theta one है, इसको हम डेल्टा पुट कर लेते हैं, बाकी पूरी की पूरी जो टर्म है वो यहाँ पे एज it is रहेगी, तो इसको लिख देते हैं one by two N one dot plus iota N one theta one dot equal to E V N one, और ये आयटा भी साथ में divide by H cut minus iota T, और ये रूट N one N two, और इसको हम क्या लिखेंगे, ये आयटा बाहर लिखेंगे, आयटा बाहर, theta two minus theta one को हम पुट कर देते हैं डेल्टा, ठीक है। तो ये आ जाएगा ई की पावर आयटा डेल्टा। अब नेक्स्ट स्टेप में हम क्या करेंगे, ये जो ई की पावर आयटा डेल्टा है इसकी वैल्यू पुट कर देंगे, और इसकी वैल्यू क्या होती है अपने पास से cos delta plus iota sine delta, ये वैल्यू हम यहाँ पे पुट कर देंगे। फिर अपने पास जो रियल और जो इमेजिनरी पार्ट है उसको हम अलग कर लेंगे। ये सब हम करेंगे अगले सेक्शन के अंदर। तो ये हमने लास्ट वाली इक्वेशन यहाँ पे लिख ली। अब नेक्स्ट स्टेप में क्या करना है, जो ई की पावर आयटा डेल्टा है इसकी वैल्यू पुट करेंगे, इसकी वैल्यू क्या हो जाएगी अपने पास cos delta plus iota sine delta, ठीक है। बाकी की पूरी टर्म हमने यहाँ पे एज it is लिखी है। अब नेक्स्ट टास्क में हम क्या करेंगे, इस ये जो इक्वेशन है इसका जो रियल पार्ट है और जो इमेजिनरी पार्ट है इसको अलग अलग कर लेते हैं। तो रियल पार्ट अगर मैं देखूँ यहाँ पे तो जो आयटा वाली टर्म नहीं है वो कौन कौन सी आयटा वाली टर्म यहाँ पे नहीं है, और, और आयटा वाली टर्म यहाँ पे अगर मैं इस आयटा टी को अंदर मल्टीप्लाई करवाऊंगा तो ये क्या हो जाएगा, जो साइन डेल्टा है यहाँ पे आयटा स्क्वायर होगा, ठीक है, और आयटा स्क्वायर की वैल्यू कितना होती है, माइनस वन होती है, तो ये माइनस माइनस वाली ये टर्म क्या हो जाएगी, प्लस हो जाएगी। तो एक टर्म ये आएगी यहाँ से, दूसरा T root N one N two sine delta, ये टर्म आ जाएगी। तो हमने नेक्स्ट टास्क में यही किया, जो रियल पार्ट है उसको हमने यहाँ पे लिख लिया, यहाँ से one by two N one dot और सेकंड टर्म यहाँ से आ जाएगी, ठीक है। अब ये जो टू है इसको उठा के इस तरफ ले आएंगे तो ये आ जाएगा अपने पास N one dot equal to two T root N one N two sine delta, ठीक है। इस इक्वेशन को हम कुछ नाम दे देते हैं, यहाँ पे हमने बोल दिया स्मॉल ए, ठीक है। अब इमेजिनरी पार्ट अगर मैं यहाँ से देखूँ तो इमेजिनरी पार्ट वाली टर्म एक ये है अपने पास, दूसरी टर्म ये है, और एक टर्म कौन सी आएगी, एक टर्म आएगी अपने पास यहाँ पे कोस डेल्टा। आयटा टी को अंदर मल्टीप्लाई करवाऊंगा तो कोस के आगे आयटा आएगा, तो आयटा इमेजिनरी पार्ट में होगा। तो iota N one theta one dot हमने यहाँ पे लिखा N one theta one dot, iota इसलिए नहीं लिया क्योंकि आयटा के कोफिशिएंट उठा रहे हैं हम, ई की पावर बाकी की जो E V N one by H cut, यहाँ पे भी आयटा था और यहाँ पे कोस डेल्टा के आगे भी आयटा आएगा, तो ये टर्म हमने यहाँ पे उठा ली, ठीक है। अब ये वाली जो टर्म है इसको उठा के मैं इक्वल टू के साइड से उस तरफ लेके जाऊंगा तो ये टर्म किसकी हो जाएगी, माइनस की हो जाएगी, इस तरफ ये टर्म रह जाएगी। अब इस पूरी इक्वेशन को मैं बोथ साइड टू से मल्टीप्लाई करवा देता हूँ। टू से मल्टीप्लाई करवाऊंगा तो यहाँ पे अपने पास टू आ जाएगा, यहाँ पे भी टू आ जाएगा और यहाँ पे भी अपने पास टू आ जाएगा, ठीक है। अब एक इक्वेशन रियल पार्ट की इक्वेशन आई है अपने पास ये, जिसको हमने इक्वेशन नंबर ए बोला है, और जो इमेजनरी पार्ट है इमेजनरी पार्ट की इक्वेशन आई है अपने पास ये, ठीक है, जिसको हमने बी बोला है। अब ये इक्वेशन कब आई है, जब हमने इक्वेशन नंबर वन के अंदर curly psi by curly T की वैल्यू रखी थी और साथ में साई टू और साई वन की वैल्यू रखी थी, तब वैल्यू रखने के बाद उसको थोड़ा सिंप्लीफाई करने के बाद फिर अपने पास ये जो इक्वेशन नंबर ए और इक्वेशन नंबर जो बी है वो अपने पास आई, ठीक है। सिमिलर हम क्या करेंगे, ये वाली जो टर्म है अपने पास इक्वेशन नंबर जो टू है, इस इक्वेशन नंबर टू में curly psi two by curly T की वैल्यू रखेंगे, साई वन की वैल्यू रखूंगा, साई टू की वैल्यू रखूंगा, सेम स्टेप को फॉलो करूंगा और फॉलो करने के बाद फिर से मैं एक इक्वेशन निकालूंगा और इक्वेशन आएंगी बिल्कुल अपने पास ऐसे ही, सिर्फ डिफरेंस क्या होगा उसकी, उसमें जो रियल पार्ट की जो इक्वेशन आएगी मैं यहाँ पे लिख देता हूँ, रियल पार्ट की इक्वेशन क्या आएगी, तो ये आ जाएगा यहाँ पे जहाँ पे एन वन है वहाँ पे एन टू कर देते हैं, ठीक है। तो ये आ जाएगा N two dot equal to two T root N one N two और साइन डेल्टा, ठीक है। ये अपने पास दूसरी इक्वेशन आ जाएगी जब हम curly psi two by curly T की और साई वन और साई टू की वैल्यू रखूंगा इक्वेशन नंबर टू के अंदर, ठीक है। इसको हमने बोल दिया यहाँ पे इक्वेशन नंबर सी, ठीक है। सिमिलर जो इमेजिनरी पार्ट है, इमेजिनरी पार्ट की टर्म भी अपने पास यही आएगी, सिर्फ डिफरेंस क्या आएगा, यहाँ पे माइनस की जगह प्लस आ जाएगा, तो ये आ जाएगा two N one theta, sorry theta two और यहाँ पे एन टू, ठीक है, और ये theta two dot plus two E V N two by H cut equal to minus two T root N one N two और कॉस डेल्टा, ठीक है। ये वाली इक्वेशन आ जाएगी अपने पास इमेजिनरी पार्ट की, ठीक है। और तो ये वाली जो इक्वेशन है इसको हमने बोल दिया बी और ये वाली जो इक्वेशन है इसको हमने बोल दिया डी, ठीक है। अब ये जो चार इक्वेशन अपने पास आई हैं, इन चारों इक्वेशन की हेल्प से अपना जो रिजल्ट है हम उस रिजल्ट के ऊपर पहुंचेंगे। सबसे पहले हम क्या करते हैं, ये जो रियल पार्ट की जो इक्वेशन आई है, इक्वेशन नंबर वन, हाँ, इक्वेशन नंबर ए और सी, इनको अगर मैं कंपेयर करूं, कंपेयर करूंगा तो क्या आएगा, अगर मैं देखूं ध्यान से तो यहाँ पे जो two T root N one N two sine delta और two T N one N two sine delta, इन दोनों इक्वेशन की जो राइट हैंड साइड की टर्म है वो क्या है, सिमिलर है। तो अगर मैं इनको कंपेयर करूंगा, कंपेयर करूंगा तो क्या आ जाएगा अपने पास, N one dot equal to क्या आ जाएगा, एन टू डॉट के आ जाएगा। तो कंपेयर करने के बाद हमने क्या किया, इक्वेशन ए और इक्वेशन सी को कंपेयर किया। कंपेयर करने के बाद अपने पास क्या मिलता है, जो एन वन डॉट है वो किसके इक्वल आ जाएगा, एन टू डॉट के इक्वल आ जाएगा, ठीक है। अब इसको हमने को इक्वेशन नंबर स्टार बोल दिया। अब ये स्टार इक्वेशन क्या बताती है अपने को, स्टार इक्वेशन ये बताती है एसी हो या डीसी, मतलब या तो A.C Josephson Effect हो या फिर Dc Josephson Effect हो, जो नंबर ऑफ पार्टिकल हैं वो सेम रहेंगे, नंबर ऑफ पार्टिकल कम और ज़्यादा नहीं होंगे। या फिर हम ये भी बोल सकते हैं ये इक्वेशन अपने को नम, आ, जो पार्टिकल कंजर्वेशन है या फिर जो इलेक्ट्रॉन कंजर्वेशन है या फिर नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन कंजर्वेशन है ये बताती है, ठीक है। अब अगला उसमें हम क्या करेंगे, अपने पास ये जो इक्वेशन नंबर बी है और इक्वेशन नंबर ये जो डी है इसको हम यहाँ पे कंपेयर करेंगे और कंपेयर करने के बाद अगला रिजल्ट निकालेंगे। तो यहाँ पे इक्वेशन नंबर बी और डी को अगर मैं ध्यान से देखूँ तो इनकी जो राइट हैंड साइड है वो क्या है, दोनों की सेम है। तो राइट हैंड साइड अगर सिमिलर है तो इन जो लेफ्ट हैंड साइड है इनको मैं इक्वल लेके कंपेयर कर सकता हूँ। तो अब अगले सेक्शन में हम यही करने वाले हैं। तो बी और डी को कंपेयर करने के बाद अपने पास ये आ जाएगी जो राइट हैंड साइड, जो लेफ्ट हैंड साइड है उसको B इक्वेशन की जो लेफ्ट हैंड साइड है, जो डी इक्वेशन की लेफ्ट हैंड साइड है, वो हमने दोनों यहाँ पे इक्वल रखी, ठीक है। अब इक्वेशन नंबर स्टार से अपने पास जो एन वन बराबर है वो किसके है, एन टू के है। तो जहाँ पे एन टू है वहाँ पे हम क्या कर देंगे, एन वन कर देंगे। और ये वाली जो टर्म है इसको उठा के इक्वल टू के साइड से उस तरफ उस तरफ लेके जाएंगे तो ये टर्म प्लस की है, ये उधर जाके माइनस की हो जाएगी, माइनस वाले प्लस की हो जाएगी, ठीक है। वो हमने यहाँ पे लिख दिया। अब यहाँ पे एन टू की जगह हम क्या कर सकते हैं, एन वन कर सकते हैं। अब ये वाली जो टर्म है और ये वाली जो टर्म है, इन दोनों में क्या है, two N one two N one दोनों में कॉमन है, तो हमने कॉमन निकाल लिया, यहाँ से थीटा टू डॉट और यहाँ से थीटा वन डॉट माइनस करके लिख दिया, ठीक है। अब ये वाली जो इक्वेशन और ये वाली जो इक्वेशन है, इसमें two E V by H cut, two E V by H cut हमने बाहर कॉमन निकाल लिया, अंदर क्या बचेगा, N one minus N two, ठीक है। ये हमने यहाँ पे ये आज आ, एक सेकेंड एक सेकेंड, यहाँ पे छोटी सी मिस्टेक हम क्या करते हैं इसको सोल्व करने के लिए, आप अपने पास ये जो पूरी की पूरी इक्वेशन है इसको अगर मैं टू एन वन से डिवाइड करवा दूँ तो कोई दिक्कत नहीं आएगी। तो यहाँ पे क्या आ जाएगा, टू एन वन से डिवाइड करवाया, इसको भी टू एन वन से डिवाइड करवाया, यहाँ पे भी टू एन वन से डिवाइड करवा दिया और यहाँ पे भी टू एन वन से इसको डिवाइड करवा दिया, ठीक है। अब इस टू एन वन से ये टू एन वन कैंसिल, यहाँ पे भी ये टू एन वन कैंसिल, ये टर्म कैंसिल, ठीक है, और इससे ये कैंसिल, क्या बचेगा यहाँ पे, यहाँ पे बचेगा थीटा टू और यहाँ पे बचेगा थीटा वन। तो हमने यहाँ पे लिख दिया theta two minus theta one, ठीक है। और यहाँ पे क्या बचा, E V by H cut, एक E V by H cut तो यहाँ पे है, एक E V by H cut यहाँ पे है, तो क्या आ जाएगा अपने पास two E V by H cut आ जाएगा इक्वल टू जीरो, ठीक है। अब इस टर्म को उठा के इक्वल टू के साइड से उस तरफ लेके गया तो ये आ जाएगा अपने पास। अब ये जो डॉट है, डॉट यहाँ पे क्या रिप्रेजेंट करता है, टाइम डेरिवेटिव को रिप्रेजेंट करता है। तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, टाइम डेरिवेटिव के साथ इसको लिख दिया d theta two by d t और सेम थीटा वन को ये वाली टर्म यहाँ पे एज it is. अब डी टी यहाँ पे भी है, डी टी यहाँ पे भी है, दोनों से कॉमन निकाल लेता हूँ। डी टी हमने बाहर निकाल लिया, क्या जाएगा theta two minus theta one, ये वाली टर्म यहाँ पे एज it is. अब जो theta two minus theta one है इसको हमने पीछे क्या पुट किया था, यहाँ पे हमने इसको डेल्टा पुट किया था, तो हमने यहाँ पे इसको जो theta two minus theta one है इसको डेल पुट कर दिया और बाकी की जो पूरी की पूरी टर्म है इसको हमने यहाँ पे एज it is रखा। अब नेक्स्ट स्टेप में क्या करते हैं, अपने पास ये जो इक्वेशन आई है इस इक्वेशन को मैं यहाँ पे लिख लेता हूँ, एक सेकेंड। ये आया है अपने पास d del by d t equal to minus two E V by H cut, ठीक है। इस डी टी को उठा के इक्वल टू के साइड से उस तरफ लेके जाऊंगा तो ये आ जाएगा अपने पास d del equal to minus two E V by H cut और ये डी टी यहाँ पे, ठीक है। अब बोथ साइड इंटीग्रेशन करवा देते हैं, इंटीग्रेशन बोथ साइड, तो इस इंटीग्रेशन से ये डिफरेंशिएशन क्या हो जाएगा, कैंसिल हो जाएगा। किसकी वैल्यू आ जाएगा अपने पास, डेल की वैल्यू आ जाएगी। और ये जो डेल है वो यहाँ पे किसका फंक्शन है, टाइम का फंक्शन है। यहाँ से क्या आ जाएगा, ये आ जाएगा minus two E V by H cut और साथ में क्या आ जाएगा टी, और साथ में एक इंटीग्रेशन कांस्टेंट जरूर लेके चलेंगे, तो ये सी हमने यहाँ पे इंटीग्रेशन कांस्टेंट मान लिया। अब अगर मैं टी की वैल्यू यहाँ पे किसी टी की वैल्यू जीरो मान लेता हूँ तो क्या आ जाएगा, यहाँ से ये आ जाएगा del ज़ीरो और ये कंप्लीट टर्म ज़ीरो हो जाएगी, तो सी जीरो एक सेकेंड इक्वल टू ये टर्म ज़ीरो सी सी की वैल्यू आ जाएगी अपने पास। ये सी की वैल्यू हम यहाँ पे पुट करेंगे, सी की वैल्यू ये वाली वैल्यू सी की हम यहाँ पे पुट करेंगे तो क्या आ जाएगा, ये आ जाएगा del T equal to minus two E B T by H cut, और प्लस में ये जो सी है सी की जगह क्या पुट कर सकता हूँ, डेल नॉट पुट कर सकता हूँ। अब एक सेकेंड एक सेकेंड, अब ये वाली जो इक्वेशन है वो अपने यहाँ पे क्या रिप्रेजेंट करके बताती है, टाइम डिपेंडेंसी को रिप्रेजेंट करके बताती है। अगर इसको थोड़ा सिंप्लीफाई करना चाहूँ तो ये कर सकता हूँ, ये आ जाएगा डेल टी और इक्वल टू ये जो डेल नॉट है इसको हमने आगे लिख लिया और इस कंप्लीट ये वाली जो टर्म है इसको हमने ओमेगा पुट कर दिया तो ये आ जाएगा ओमेगा टी। अब ये जो इक्वेशन है वो बताएगी अपने को टाइम डिपेंडेंसी, टाइम डिपेंडेंसी। और हम ये बोल सकते हैं ये क्या है अपने पास एसी जोसेफसन इफेक्ट है, और जब उसमें से करंट पास होता है तो वहाँ पे कुछ ना कुछ इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव प्रोड्यूस होती है। अब जो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव प्रोड्यूस होगी उसकी फ्रीक्वेंसी कितना होगी, उसकी फ्रीक्वेंसी होगी two E B by H cut, ठीक है। अब अगर फ्रीक्वेंसी प्रोड्यूस होती है तो हम बोल सकते हैं वो क्या है वहाँ पे, ये है एसी जोसेफसन इफेक्ट, ठीक है। आई होप आपको ये टॉपिक समझ आया हो। अगर कोई बात समझ नहीं आई हो तो आप मैसेज करके या कॉल करके पूछ सकते हो। Thank you.